चोपड़ा जो किसने यूटूब चनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हादिक स्वागत करता हूँ, मेरे पैरे बच्चों NTA का ने 24 रजल्ट से पहले की सारी एक्टिविटीज कम्प्लीट हो चुकी है, अभी रजल्ट आना बाकी है फाइनल आन्स्वर की के साथी रजल्ट जारी किया जाता है, तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये रजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि इन एक्टिविटीज को देखते हुए, हमें ऐसा लग रहा है कि रजल्ट में अभी कोई देरी नहीं होगी और रजल्ट आने के बाद, काउंस्लिंग कभी स्टार्ट हो जाएगी, और ये आन्स्वर की आने से कटोफर क्या इफेक्ट पड़ सकता है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, आपको एक बार मैं फिर से बताऊंगा, कि मार्ट वर्सेज रेंक क्या हो सकती है 24 के लिए, तो आईए ज्यादत देरी ने करते हुए, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि नी 24 का रजल्ट कब तक आ सकता है, तो NTA की जो अभी तक की एक्टिविटीज है, उसके अकोर्डिंग ये मैसूस हो रहा है कि NTA का रजल्ट अभी बहुत ही जल्द आ जाएगा, हमने 18th माई 24 को एक वीडियो बना के एक्सपेक्टेट डेट बताई थी, कि जो आंश्वर की और ओमार है, वो 1 जून को रिलीज हो जाएगी, ऐसा हमने एक एक्सपेक्टेट डेट बताई थी आपको, लेकिन ये 30 माई 24 को रिलीज कर दी गई थी आंश्वर की, और इसका जो अक्स्टेंश किया गया था, वो 1 जून को सुबह 11 बजे तक किया गया था, सुबह 11 बजे तक गया गया था, ये 1 जून को, इसका मतलब ये है, इसका मतलब हम अच्छी तरह से समझ रहे हैं कि जो अक्स्टेंशन दिया गया है, आंश्वर की चैलेंज के लिए, ओमार चैलेंज के लिए, वो भी 1st June का पूरा टाइम नहीं दिया गया, इसको देखते हुए ऐसा मैसूस हो रहा है, कि NTA का जो रेजल्ट है, वो 5 से 9 June 24 तक रिलीज हो जाएगा, यानि कि 5 June को भी रिलीज हो सकता है, 6 June को भी रिलीज हो सकता है, 7, 8, 9 को भी हो सकता है, लेकिन 10 June से पहले पहले ये रेजल्ट अनाउंस होने की पोसिबिलिटी है, मैं कोई NTA का रिपर्जेंटेटिव नहीं हूँ, लेकिन पिछले रिकोर्ड के अकोर्डिंग और जो ये NTA की एक्टिविटीज है, आन्सवर की रिलीज की, ओमार रिलीज की, उसके बाद अक्स्टेंशन की, इसको देखते हुए, मैं आपको इतना बता सकता हूँ, कि ये 5 से 9 जोन 24 तक कभी भी रिजल्ट जारी किया जा सकता है NTA की तरफ से, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, कि देखो NTA के पास अभी सब कुछ तयार है, आन्सवर की चैलेंज की डेट खतम हो चुकी है, ओमार चैलेंज की डेट खतम ह अगर किसी आन्सवर को चेंज करना है, तो वो एक कोडिंग के थुरू होता है, उसमें ज्यादा समय नहीं लगता है, और अगर ओमार में किसी स्टुडेंट का रिस्पॉन्स वगरा चैलेंज किया है, वो एसेप्ट करना है, तो भी उसमें ज्यादा समय नहीं लगता है, त response से capture करना scan करना ये ही सबसे बड़ा खाम है अभी result में कोई समय नहीं लगेगा अगर NTA challenge स्वीकार करता है हलंकि मैं अपना view बता रहा हूं कि मेरे को नहीं लगता है कि answer की में वो कोई challenge स्वीकार करेगा ये मैं मानता हूं लेकिन अगर कर भी लेता है तो मुश्किल से एक या दो दिन ज़्यादा लग सकता है तो अगर NTA चाहे तो ये कल भी result दे सकता है अगर response और answer की में कोई challenge स्वीकार नहीं किया दाता है तो उसके पास सब कुछ ready है सब कुछ ready है वो कल भी result है शो कर सकता है लेकिन ये सारी फोर्मल्टियां होती है अभी दो-चार दिन दो-तीन दिन का समय तो इसमें लगेगा ही क्योंकि इसमें जो student दोरा दिये गए है challenge किये गए है उनको तो check किया जाएगा एक बार ओमार को भी देखा जाएगा NTA दोरा response तो दिया जाएगा ये कि challenge स्विकार किया या जाए या नहीं किया जाए तो अगर स्विकार किया जाता है तो एक-दो दिन और लग सकता है अगर चले answer की agities रहती है तो NTA के पास सबकुछ अभी ready है क्योंकि मैं इसलिए ready बोल रहा हूं कि एक बार response recorded response जारी हो जाते हैं इसका मदलब सबकुछ ready है ring तयार करना है वो coding के तुरू तयार होती है उसमें कोई समय नहीं लगना है तो NTA का result मैं जो मानता हूं वो 5 से 9 जोन 24 के बीच में मान रहा हूं यह जरूरी नहीं है कि NTA नहीं जो official date दे रखी है 14 जोन की उससे पहले result जारी नहीं हो सकता यह बिलकुल नहीं है condition NTA इस date से पहले कभी भी result जारी कर सकता है इसके बाद भी result जारी कर सकता है यह तो एक tentative date होती है कि यह इस date तक result जारी हो जाएगा NTA के पास पहले सब कुछ data तयार हो गया तो पहले भी result मैंने पहले भी बताया था कि इस बार result NTA का इस 14 जोन से तो पहले ही आ जाएगा जो counseling starting date है वो 1st July 24 हो सकती है क्योंकि इसमें 15 से 20 दिन का समय लग सकता है 24 lakhs candidate का data NTA को सभी counseling state authority को भीजना है उसके बाद में MCC को भीजना है तो इसमें समय लग सकता है तो हम मानते हैं कि 1st July तक counseling start को सकती है और जो इसकी session starting date है वो 15 अगस्ट हो सकती है क्योंकि government द्वारा corona के बाद में हर एक साल एक-एक मेना advance किया जा रहा है जिससे कि वो पहले वारे schedule में ही आ जाए तो ये है कि जो NTA का result है वो बहुत ही जल्द आने वाला है इसके लिए आप तयार रहें ये 5 से 9 जोन के बीच में कभी भी release हो सकता है 10 जोन से पहले-पहले result आने की पूरी-पूरी possibility है अब बात करते हैं एक बार cut-off की की answer की आने के बाद cut-off कितनी जा सकती है तो मैंने आपको जो पहले cut-off predict की थी मेरे इसाफ से इससे down जाने की possibility नहीं है और ये कब ये increase भी हो सकती है लेकिन कब increase हो सकती है ये देखो मैंने 15,000 seats इस साल increase होने के संभावना के बाद ये cut-off predict की है मैं ये मान के चला था जब मैंने ये cut-off predict की थी कि 15,000 इस साल seatیں increase होंगी हलांकि जो NMC नी notice दे रखा है 170 colleges में उन में तो मैं 17,000 मान रहा हूं लेकिन हम अगर कम से कम मान के चलें तो मैंने 15,000 seat का ideal लगाया था यहां पर अब ये जरूरी नहीं है ये seatیں कितने भी बढ़ सकती है 7,000 भी हो सकती है 8,000 भी हो सकती 10,000 भी हो सकती 12,000 भी हो सकती है 15,000 भी हो सकती है 17,000 भी हो सकती ये seatیں कितने भी हो सकती है इसका अभी किसी को भी पता नहीं है NMC, Inspection Authority इसको भी पता नहीं कितनी को परमीशन दी जाएगी अभी यह इसका जब आइडिया नहीं है तो कट ओफ हम मानके चल रहे हैं इतने सीटों पर अगर 15,000 सीट से बढ़ती हैं तो 620 कट ओफ रहेगी इससे डाउन जाने की पोसिबिलिटी नहीं है लेकिन अगर इससे डाउन सी इससे कम सीट इंक्रीज होती हैं तो फिर कट ओफ इंक्रीज होगी आपका दिली यहां तूटेगा मेरी बात आपको अच्छी नहीं लगेगी यह सच है लेकिन अगर इतने सीटें इंक्रीज नहीं होती हैं इससे कम सीटें इंक्रीज होती हैं तो जितने कम सीटें होती जाएगी ये 625 भी हो सकती है मैं यहाँ फिर से बता देता हूँ हलंकि आपको मेरी ये बात अच्छी नहीं लगेगी कोई बात नहीं है नहीं लगे तो क्या फरक पड़ता है ने मेरे को इससे फरक पड़ने वाला है ने इसमें NTA को फरक पड़ने वाला है। मैं आपको बता दूं कि अगर इससे सीटें कम इंक्रीज होंगी, कम इंक्रीज होंगी, तो कटोप इतनी जा सकती है। इसी कारण नमस और भी कम होती हैं, तो 625 से ज्यादा भी जा सकती है क्रीज होंगी, क्योंकि यह जो मैं आपको कटोप बता रहा हूं, यह लास्ट राउंड की क्रीज होंगी, तो यह अब पूरा का पूरा डिपेंड करेगा कि सीटें कितने इंक्रीज हो रही हैं, और यह किस को भी पता नहीं है कि सीट इंक्रीज कितने हो रही हैं, तो एग्जेक्ट कटोफ कोई नहीं बता सकता आपको, आज की डिट में कोई यह बोले कि एग्जेक्ट कटोफ 625 रहेगी, यह गलत है, सीटें ज्यादा बढ़ गई, 625 भी आ जाएगी, अगर सीटें बढ़ी, 625 भ पुरा मामला अभी, अभी जो पुरा का पुरा मामला है, वो सीट इंक्रीज पर डिपेंड है, क्योंकि क्यूशन पेपर हो चुका है, आंस्वर की आ चुकी है, यह सारे फेक्टर अभी तक हमें मालूम हो चुके हैं, लेकिन एक ही फेक्टर मालूम नहीं है, कि सीटें कितन बता रहूं हालां कि हमारी कटोफ भी गलत हो जाती है पहले भी हमारी कटोफ गलत हुई है इतना नहीं है कि बिल्कुल ही मैं भगवान हूँ कि मैंने सारा सब कुछ बता दिया यह इतनी रहेगी ऐसा कुछ नहीं है पहले भी हमारी कटोफ गलत होती आई है लेकिन जो अभी य तो इससे डाउन जाने की possibility नहीं है, इतने सिटे इंक्रीज हो जाती है, तो इससे cut-off down जाने की possibility नहीं लग रही है, चलो ये तो cut-off की बात मैंने बता दी, मेरी बात आपको अच्छी नहीं लगी, इसके लिए मैं आपसे शोरी चाहता हूँ, क्योंकि नहीं लगेगी, आपने आसाएं काफी कर रखी होंगी, और होने भी चीए, मैं भी ये चाहता हूँ, cut-off काफी कम जाए, मेरे को भी इसमें बहुत फाइदा होगा, अगर cut-off 615 चली जाती है, तो हर student को फाइदा होता है, और हर student को फाइदा होता है, तो मेरे को भी फाइदा होगा, मैं ये चाहता ह कि कटोब कम जाए मैं कटोब ज्यादा जाने से मेरे को कोई फाइदा नहीं होने वाड़ा है लेकिन मैं आपको सच बताना चाहता हूँ अब माक्स वर्सेज रेंग का मैंने एक वीडियो बनाया था वो आपने देखा होगा और काफी स्टुएंट को यह माक्स वर्सेज का जो मेरा वीडियो था यह चोका देने वाड़ा वीडियो था यानि कि इससे चौंक गए थे इक्तम से जो मेरे उपर फेद करते हैं वो तो चौंक गए थे जो फेद नहीं करते हैं उनको सच नहीं लगा है लेकिन मेरे इसाफ से अब जो आंसर की आ गई है और लड़कों क का हमरे पास response आ गया है उससे ऐसा मैसुस हो चुका है कि जो मैंने ये marks versus rank के दो seat डाली है इन में इनसे जो rank है वो ज्यादा ही जाने की possibility है इससे कम जाने की possibility मेरे को नहीं लग रही है इस marks पर ये जो मैंने rank predict की है इससे ज्यादा ही जाने की possibility है ये मैं इस according बता रहा हूँ student की response से बता रहा हूँ और answer की के according क्योंकि answer की में ऐसा कोई उल्टा फुल्टा NTA की तरफ से किसी question का answer नहीं दिया गया होता है ऐसा कि अगर दो तीन question का answer NTA की दोड़ा different दिया जाता तो फिर इसमें change हो सकता था marks versus rank में मैं मान सकता था कि ये कम हो सकती है लेकिन जो मैंने ये rank predict की है उससे ज्यादा ही जाने की possibility है मेरे को नहीं लग रहा है कि इससे rank कम चली जाएगी तो मैंने आपको बता दिया है कि NTA का result जल्द ही आने वाड़ा है इसके लिए आप तयार है और मैं पहले भी वीडियो म में यही बोलते आया हूँ काफी वीडियो में मैंने बोला है कि इस बार की जो rank marks versus rank होगा वो unexpected होगा और वो काफी ज्यादा होगा तो इसके लिए मैं साथ-साथ आपको श्योरी भी बोल रहा हूँ क्योंकि मैं आपकी उमीदू पर खरा नहीं उतर रहा क्योंकि आपने काफ काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी जल्द ही रजल्ट आते ही काउंसलिंग के बारे में जानकारी लेना चाते हैं तो हमारे तीन वूइलेबल है और इसमें All India Quota State I.O.S. वेटनरी की वूइलेबल है All India Quota में हमने सारी फैसलिटी दे रखी च्वाइस लिस्ट दे रखा है 24 के लिए इसमें इस परकार से च्वाइस लिस्ट दे रखा है और कटोफ दे रखी है चार साल की इस साल की कटोफ जो प्रिविएस यहर की कटोफ इसमें 10 से 15 मार्क्स जोड के देख सकते हैं आपको कौन सा कोलेज मिल सकता है दिम्ड वगरा के बारे में जानकारी है एम्स स्टेट के बारे में फीज के बारे में काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में सब कुछ बहुत कुछ स्टेट की बुक में भी समझा रखा है और डोकुमेंट्स क्या चीए काउंसलिंग प्रोसेस क्या होगा आयूस वेटनरी की बुक में भी सारी सेम फैसलेटी अवेलेबल है इस वीडियो के description box से ये तीनों बुक आप डाउनलोड कर सकते हैं जैसे ही आप more पर click करेंगे इसका link दिया हुआ है हमारी website पर भी आप visit करके ये book डाउनलोड कर सकते हैं जैसे ही आप download करेंगे हम आप से संपर कर लेंगे आप हमारी paid service भी ले सकते हैं जो limited है कुछ दिन बाद में हम बंद कर देंगे website पर आप visit करेंगे तो इस पर कार का interface दिखाई देगा जिस book को download करना चाते हैं उस page पर आप click करके download कर सकते हैं तो यह जानकारी मैंने आपको दे दी है तो दोस्तों देखो यह मेरा जो experience है यह 10-12 साल का experience से मैं आपके सामने share करता हूँ और सच बात है वो किसी को अच्छी लगती नहीं है और इसमें जो मैंने बताया है मेरे जो prediction के according मैंने सच बताया है और यह जो cutoff और marks versus rank बताई है कि इससे ज्यादा ही जाने की possibility है कम जाने की possibility कहीं लग नहीं रही है हर एक साल कितने सीटे increase होती है उनको मैं follow करते आ रहा हूँ कितने cutoff increase होती है कितने student increase होती है यह सब मैं देखता आ रहा हूँ तो इन सब के according मैंने यह देखके यह video बनाया है आपको अच्छा लगे तो कोई दिक्कत नहीं है एक like कर देना और नहीं अच्छा लगे तो कोई बात नहीं है जब result आ जाएगा उसके बाद में हमारी गलती होगी हम आपसे शोरी मांग लेंगे उसमें और हमारी अगर गलती नहीं होती है तो आप हमें सच मांके हमारी चैनल को आगे फॉलो करते रहें तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी तब तक मैं हरसाई चोपड़ा आपसे लिता हूँ विदा जैगी